Hello and welcome to Radiant Academy. मैं Amol Chepe आप सभी का स्वागत करता हूं Radiant Academy के इस नए Editorial Analysis में। आज हम The Hindu का एक एडिटोरियल का एनालिसिस करेंगे, लेकिन उससे पहले 10 इंपॉर्टेंट वर्ड्स देखेंगे। पर सारी चीज़ें शुरू करने से पहले wish you all a very happy Teachers Day. It is only because of you good students that a teacher can become a good teacher. So you make the teachers and therefore we can celebrate Teachers Day, right? चलो, तो let us start with the lecture today. आज का जो पहला वर्ड है हमारे पास वो है रिट्रीब्यूशन। रिट्रीब्यूशन ये पहला वर्ड है। रिट्रीब्यूशन का मतलब होता है बदले की भावना से दी गई पनिशमेंट, है ना। ऐसा कोई काम या ऐसी पनिशमेंट जो बदले की भावना से दी गई है। देखो, पनिशमेंट देने के ऑब्जेक्टिव्स अलग अलग हो सकते हैं। एक तो गलती सुधारने के लिए पनिशमेंट दी जाती है या फिर बदले की भावना से। तो बदले की भावना से जो दी गई है उसे कहेंगे हम रिट्रीब्यूशन। देखो सेंटेंस पढ़ो, द विलेजर्स सॉट रिट्रीब्यूशंस। विलेजर्स ने क्या सीख किया? रिट्रीब्यूशन सीख किया कि पनिशमेंट दी जाए ताकि हमको सेटिस्फैक्शन मिले थोड़ा सा, है ना, बदले की भावना से तो सेटिस्फैक्शन मिलने जैसी चीज। तो रिट्रीब्यूशन सीख किया against the bandits who had terrorised their homes. Bandits का मतलब होता है डकैत, डकैत, है ना। तो डकैतों के अगेंस्ट एक्शन लेना, उनके अगेंस्ट रिट्रीब्यूशन सीख किया कि पनिश करो और ऐसा पनिश करो कि हमें सेटिस्फैक्शन मिले कि नहीं उनको पनिश किया गया। तो बदला, तो बदले की भावना होती है रिट्रीब्यूशन में, ठीक है। देखो मीनिंग देखो, punishment inflicted on someone as vengeance, बदला, फॉर अ रॉन्ग और क्रिमिनल एक्ट। किसी ने कुछ गलत किया है तो उसको पनिशमेंट तो देना है, लेकिन वो बदला लेने के हिसाब से दी गई पनिशमेंट, उसको सुधारने के हिसाब से नहीं होती, ठीक है। इसमें बदला होता है। सिनोनिम क्या होगा इसका? पनिशमेंट, रिवेंज। अब ये दोनों मिलके रिट्रीब्यूशन है, रिवेंज और पनिशमेंट मिलके, ठीक है। या पे बैक, किसी को उसी के, यानी क्या कहते हैं हम, उसी के, उसी की तरह उसको जवाब देना, that is pay back. Antonyms, forgiveness, माफ कर देना, पार्डन माफी अगेन, मर्सी अगेन माफी, है ना। तो क्षमा करना, दया, दया दिखा के उसको माफ कर देना, दैट इज मर्सी। समझ गया? रिट्रीब्यूशन, तो retribution is nothing but punishment but in the form of revenge, जिसमें बदला हो, ठीक, क्लियर। चले नेक्स्ट वर्ड पे। Next word we have is impunity. Impunity, शायद ये वर्ड हमने इससे पहले देखा है, शायद।
इम्प्यूनिटी का मतलब क्या है? इम्प्यूनिटी मतलब किसी पनिशमेंट से छुटका ना, छुटकारा मिलना। जैसे फॉर एग्जांपल हमारे देश के प्रधानमंत्री अगर वो किसी देश में ऑफिशियल विजिट पे जा रहे हैं तो उनको इम्प्यूनिटी होती है, मतलब उन्हें कोई चेकिंग से नहीं गुजरना पड़ता है ना, तो वो उन्हें छूट मिली होती है। क्या बोल दिया क्या मैंने? छूट मिली होती है जो पनिशमेंट से या किसी चेकिंग से मिलने वाली छूट होती है, राइट। तो दैट इज कॉल्ड छूट। तो इम्प्यूनिटी का मतलब होता है बेसिकली किसी भी पनिशमेंट, चेकिंग, इन सबसे मिलने वाली छूट, एग्जेम्पशन, ठीक है। देखो sentence, the corrupt officials acted with impunity knowing they would never be held accountable. कैसे ऑफिशियल्स थे ये? करप्ट ऑफिशियल्स थे। तो उन्होंने कैसे एक्ट किया? दे एक्टेड विथ इम्प्यूनिटी, मतलब ये सोच के उन्होंने एक्ट किया कि अपने को तो पनिशमेंट मिलनी नहीं है, अपने को तो इन सारी चीज़ों की छूट है, है ना, क्योंकि हम इस पोजीशन पे है कि हमें कोई कुछ कर ही नहीं सकता। तो ये जो फीलिंग है that is the feeling of impunity, कोई भी पनिशमेंट से मिलने वाली छूट या एग्जेम्पशन। देखो मीनिंग इसका, एग्जेम्पशन फ्रॉम पनिशमेंट और freedom from the injurious consequences of an action. इतना डिटेल में जाने की जरूरत नहीं, इतना ध्यान रखो। It is nothing but an exemption from punishment कि if you hold such a position that you don't get punished for committing a crime or doing a mistake, right? Or making a mistake, not doing a mistake. Clear? समझ गया? तो इम्प्यूनिटी मतलब क्या? इम्प्यूनिटी मतलब छूट पनिशमेंट से मिलने वाली, है ना। सिनोनिम्स क्या होंगे इसके? इम्यूनिटी, आप इम्यून हो, आपको कुछ नहीं हो रहा। इम्यूनिटी क्या होती है? प्रतिकार शक्ति होती है बॉडी की, है ना, यानी आपको वायरस आ जाए, कुछ हो जाए, कुछ नहीं हो रहा अगर आपकी इम्यूनिटी अच्छी है, तो उसी से वर्ड आया है इम्यूनिटी। एग्जेम्पशन मतलब छूट, और फ्रीडम, आप फ्री हो, आपको कोई कुछ नहीं करेगा, राइट। तो दैट इज इम्प्यूनिटी. एंटोनिम्स क्या होंगे इसके? जिम्मेदारी, लाइबिलिटी या रिस्पॉन्सिबिलिटी, अकाउंटेबिलिटी। इन तीनों वर्ड्स का मतलब है जिम्मेदारी, कि जो जिम्मेदार है उसे पनिशमेंट मिले, राइट। इसलिए यहाँ पे एंटोनिम्स कौन से वर्ड्स है? लायबिलिटी, रिस्पॉन्सिबिलिटी और अकाउंटेबिलिटी, तीनों का मतलब है जिम्मेदारी, ठीक। चले अगले वर्ड पे। Next word we have is oblivious. Oblivious का मतलब होता है इग्नोरेंट या केयरलेस होना, किसी चीज की तरफ ध्यान ना देना, ठीक है। आप, आप पता ही नहीं था आपको क्या हुआ, तो you are ignorant, you are careless, therefore you are ignorant, है ना, अनअवेयर थे आप, दैट इज ऑब्लिवियस. देखो sentence, he walked into the room oblivious to the tense atmosphere. वो रूम में गया, वहां पे टेंस एटमॉस्फेयर था, लेकिन उसको उसके बारे में पता ही नहीं था।
उसको पता ही नहीं था, वो जा रहा है मस्त जोक वोक मार रहा है और अंदर का माहौल एकदम टेंस। तो ही वॉज ऑब्लिवियस। ऑब्लिवियस यानी वो कैसा था? ऑब्लिवियस था मतलब अनअवेयर था, उसको पता ही नहीं था अंदर क्या है। ठीक है, देखो ऑब्लिवियस का मीनिंग क्या होता है? Not aware of और not concerned about what is happening around one. अपने आजू बाजू क्या हो रहा है उसके बारे में कुछ पता नहीं है, मस्त रहो मस्ती में, आग लगे बस्ती में, ऐसे वाले को बोलेंगे हम ऑब्लिवियस, है ना। सिनोनिम्स क्या होंगे इसके? अनअवेयर, इग्नोरेंट या हीडलेस। हीड का मतलब होता है ध्यान देना, हीडलेस मतलब ऐसा व्यक्ति जो ध्यान नहीं देता। इग्नोरेंट, इग्नोरेंट पता है ना, इग्नोर करने वाला, कोई वो भी ध्यान नहीं देता किसी चीज। इसके एंटोनिम्स क्या होंगे? अवेयर, माइंडफुल या conscious. If you are conscious you know that what is happening around you, तो आप कॉन्शियस होते हो, बराबर। क्लियर, समझ गया ये? तो ऑब्लिवियस का मतलब, ऑब्लिवियस यानी केयरलेस, इग्नो केयरलेस नहीं, ignorant basically, unaware, that is oblivious. चलो नेक्स्ट वर्ड पे जाएंगे। Next word we have is inflicted. Inflict का मतलब होता है किसी चीज का आघात होना, दैट इज इन्फ्लिक्शन, आघात। ठीक है, देखो sentence, the storm inflicted severe damage on the coastal towns. Coastal towns पे स्टॉर्म ने बहुत सारे डैमेज, बहुत सारा डैमेज किया, मतलब बहुत सारा आघात किया, राइट। देखो सेंटेंस, सॉरी मीनिंग देखो इसका, इन्फ्लिक्टेड का, to cause something painful to be suffered by someone और समथिंग ना। जैसे there are lot of disease which are inflicted by the society, यानी सोसाइटी का आघात होता है आप पे, जिसकी वजह से आपको कोई डिजीज हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल अभी जो नए नए डिजीज ऐड हो रहे हैं, जैसे डिप्रेशन। डिप्रेशन पहले डिजीज नहीं कंसिडर किया जाता था, अब डिजीज कंसिडर किया जाता है। It is inflicted by the society, society से भी इन्फ्लिक्ट हो सकता है ये डिप्रेशन वाला डिजीज जो है, समझ गए। तो आघात होना इज कॉल्ड इन्फ्लिक्टेड या इन्फ्लिक्शन। सिनोनिम क्या होंगे इसके? इम्पोज करना, कोई चीज़ बाहर से ऐसे इम्पोज करना, एडमिनिस्टर करना या फोर्स करना, ज़बरदस्ती किसी को देना, डालना किसी पे, दैट इज आघात। एंटोनिम क्या होगा इसका? एंटोनिम क्या होगा? दुख दर्द से रिलीव करना, फ्री कर देना उसको, या एलिविएट करना। एलिविएट का मतलब होता है निर्मूलन, गरीबी हटाओ, पॉवर्टी एलिविएशन, तो हटाना, निर्मूलन करना, निकाल देना, दैट इज एलिविएट। या सूद, सूद मतलब शांत करना, अभी मेरा कुछ दिन पहले गला ख़राब था, इसलिए बीच में क्लासेस में ब्रेक पड़ी ना, तो गला ख़राब था। गला ख़राब था तो डॉक्टर ने क्या कहा कि दवाइयाँ तो दी, पर एडिशनल ही सेड तो, क्या लेते, अपना हनी लेते जाओ, शहद, शहद थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे गले से उतरने देते जाओ, उससे गले को सूदिंग इफेक्ट मिलता है, यानी वो शांत करता है तुम्हारे गले को, जो जहाँ पेन हो रहा है ना उसको वो कम करता है, दैट इज सूदिंग, शांत करना। ठीक है, समझ गया। फिर इन्फ्लिक्टेड का मतलब होता है किसी का आघात होना, और रिलीव एलिविएट का मतलब होता है निर्मूलन, उसे बाहर निकाल लेना। क्लियर? चलिए अगले वर्ड पे। Next word we have is rioters. Rioters, riot, riot का मतलब होता है दंगा, और रायटर्स मतलब दंगाई। ऐसे लोग जो दंगा करते हैं उन्हें हम रायटर्स बोलेंगे, और दंगा को बोलेंगे रायट। ठीक है, देखो सेंटेंस बहुत सिंपल सा वर्ड है। The police struggle to control the rioters during the protest. दंगा करने वाले को कंट्रोल नहीं कर पाए। मीनिंग क्या होगा इसका? People who take part in violent disturbance और violent disturbance of the peace by a crowd. बहुत सारे लोग जमा हो गए, शांतता को भंग कर रहे हैं, शांति को भंग कर रहे हैं, ऐसे लोगों को हम क्या बोलेंगे? दंगाई। दंगाई मतलब राइटर्स। सिनोनिम और क्या क्या वर्ड्स हो सकते हैं राइटर्स के लिए? एग्जैक्टली राइटर्स का मतलब नहीं होगा, ये जो भी वर्ड्स हैं they will be similar. Rebels, rebel यानी people who go into the opposition. Protesters जो किसी चीज के अगेंस्ट प्रोटेस्ट करेंगे। एजिटेटर्स अगेन प्रोटेस्टर्स। इंसर्जेंट्स, है ना, they may not exactly mean rioters. Protesters peace peacefully भी प्रोटेस्ट कर सकते हैं, ठीक है ना। Rebel may not take violent actions, ये भी हो सकता है। Rioters generally take violent actions. Rioters यानी वायलेंट एक्शन करने वाले को ही हम राइट राइटर्स बोलेंगे। लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं, शांति से बैठे हैं, लेकिन कुछ लोगों ने पत्थर फेंकना शुरू कर दिया, तो जो लोग शांति से बैठे वो राइटर्स नहीं है, जिन्होंने पत्थर फेंके वो राइटर्स है। समझ गए? चलो एंटोनिम्स क्या होगा इसका? पीस मेकर्स, जो शांति लाते हो, राइटर्स यानी तो दंगा करने वाले हो गए। लॉ अबाइडर्स, जो नियमों को नियमों का पालन करे वो लॉ अबाइडर्स। डिफेंडर्स, बचाने वाले। अबाइड करना मतलब मानना, फॉलो करना, तो लॉ का, नियमों का पालन करना, लॉ को फॉलो करना मतलब लॉ को अबाइड करना। क्लियर? यहाँ तक क्लियर है? चले अगले वर्ड पे। Next word we have is tread. Tread, tread का मतलब होता है चलना या बढ़ना, ना। ट्रेड मतलब अपने कदमों पे धीरे धीरे आगे बढ़ना, दैट इज ट्रेड। ठीक, देखो सेंटेंस देखो, he carefully tread the narrow path along the cliff side. एक क्लिफ थी, क्लिफ थी ऐसी, वहाँ पे एक नैरो पाथ था ऐसा जाने वाला, वो नैरो पाथ से उसने ट्रैवल किया, तो वो नैरो पाथ कहते हैं हम लोग, नैरो पाथ से चलते गया, वो चलते गया मतलब ट्रेड किया उसने, बढ़ते गया, चलते गया, दैट इज ट्रेड। मीनिंग क्या होगा इसका? To walk in a specified way, चलना बेसिकली, बाकी कुछ नहीं है। ट्रेड का मतलब बस चलना है, बढ़ना है। सिनोनिम्स क्या होंगे इसके? वॉक, स्टेप, ट्रैम्पल या मार्च। धीरे धीरे आगे बढ़ना मतलब ट्रैम्पल करना या मार्च करना, है ना। पुलिस वाले, आर्मी वालों का मार्च होता है ना, उसे भी हम, तो वो सिनोनिम्स हो गए, एग्जैक्ट मीनिंग नहीं होता उसका, चलना। एंटोनिम्स क्या हो गए इसके? पीछे हटना। ट्रेड का मतलब है आगे बढ़ना, टू गो अहेड। रिट्रीट का मतलब होता है पीछे आना, वापस। विड्रॉ करना, अगेन पीछे आना या टिपटो करना, ठीक है, समझ गए ट्रेड का मतलब। तो ट्रेड इज नथिंग बट बढ़ना या चलना। चलो नेक्स्ट वर्ड पे जाएंगे। Next word we have is gloating. Gloating का मतलब होता है ना, हवा में उड़ना, जैसे होता है ना, जैसे आपने कुछ बहुत अच्छा अचीव कर लिया तो आप खुश होते हो, है ना, लोगों को बताओगे, ग्लोट कर रहे हो आप। ऐसा लोग दूसरों के फेलियर पे भी करते हैं बहुत बार, है ना, कि दूसरा फेल हो गया वो चीज़ सबको बताएंगे, है ना, क्योंकि उसको दूसरे के फेलियर में भी खुशी हो रही है। तो ऐसे ये जो बिहेवियर है दिस इज कॉल्ड ग्लोटिंग, है ना। खुद बहुत हवा में रहना, बहुत अच्छा फील करना ताकि उसका फेलियर हो गया या हमने कुछ तो भी अचीव कर लिया, तो दैट इज कॉल्ड ग्लोटिंग। देखो sentence, she couldn't resist gloating over her competitor's defeat. उसके कंपटीटर की डिफीट हुई इसलिए वो ग्लोट करने से खुद को रोक नहीं पाई। वो चार लोगों को बता रहे अरे देखो वो हार गया, अरे देखो उसके साथ ऐसा हुआ। This is called gloating. देखो क्या मतलब है इसका meaning, to dwell on one's own success और अनदर्स मिसफॉर्चून। ड्वेल का मतलब है उसी चीज पे विचार करना कि एक तो खुद ने सक्सेस मिला लिया या फिर किसी का नुकसान हो गया या कोई हार गया, उसी में बस जी रहे हो तुम, उसी पे बात कर रहे हो, उसी पे चर्चाएं कर रहे हो, दैट इज कॉल्ड ग्लोट करना ना। सिनोनिम्स क्या हो गया इसके? ब्रैगिंग। ब्रैगिंग मतलब बहुत एक्टिवली किसी चीज़ को बताना, आ, क्या कहेंगे उसका, एरोगेंटली बताना किसी चीज़ को, एरोगेंटली नहीं बताना, ब्रैग करना बोलते हैं ना हम लोग, ब्रैग करना इज लाइक बढ़ा चढ़ा के अपने ही बारे में बताना या कोई हार गया उसके बारे में बताना, that is called bragging. Boasting ना, बोस्ट है ना, बढ़ा के बताना एकदम वाह ऐसा किया वैसा किया। रिवेलिंग, रिवेल का मतलब हमने अभी एक दो दिन पहले देखा था, रिवेल का मतलब है खुश होना, आनंद व्यक्त करना किसी चीज, है ना। तो यहाँ पे दूसरों के दुख में, दूसरों की हार में खुद को आनंद महसूस करना, दैट इज रिवेल। ऐसे एंटोनिम का एंटोनिम क्या होगा इसका?
सिंपैथाइजिंग, सिंपैथाइजिंग मतलब कोई हार गया तो उसके साथ उसकी पीठ थपथपा रहे हो, उसके साथ हो, उसे, उसे उससे तुम सिंपैथाइज कर रहे हो कि नहीं ठीक है चलता है, हार जीत चलती रहती है, that is sympathising. Commiserating is very similar to sympathising, same word है, है ना। लैमेंटिंग, लैमेंटिंग मतलब हार गए उस पर सोचना, विचार करना, शांति से सोचना, दैट इज लैमेंट करना, समझ गए। तो ग्लोटिंग में ऐसा बिहेवियर होता है, बुरा बिहेवियर जो किसी के हार पे होता है या खुद की जीत पे बहुत एक्सेसिवली सेलिब्रेट करना, लोगों को बताना, दैट इज कॉल्ड ग्लोटिंग। समझ गए, यहाँ तक क्लियर है। चले अगले वर्ड पे। अगला वर्ड इज ग्रैपल। ग्रैपल का मतलब होता है जूझना, है ना, मुश्किलों से जूझना, दैट इज ग्रैपल करना। देखो sentence, the two wrestlers grappled on the mat until one was pinned down. दो रेसलर्स थे, अब दो रेसलर्स एक दूसरे से क्या करेंगे, वो जूझ रहे थे, तब तक जूझ रहे थे जब तक कोई हार नहीं गया। तो जूझना, लड़ना किसी से, दैट इज कॉल्ड ग्रैपल। देखो ग्रैपल का meaning, to engage in a close fight और struggle without weapons, to wrestle. Struggle करना, रेसल करना, फाइट करना, that is called grapple. Synonyms, generally हम ऐसा नहीं है ग्रैपल लोगों के साथ ही करेंगे, हम सिचुएशन से भी ग्रैपल कर रहे होते हैं, है ना, मतलब हम जूझ रहे होते हैं, that is wrestle. Struggle, struggle is very similar to grapple. Tussle करना या बैटल करना, लड़ना, जूझना, दैट इज ग्रैपल। एंटोनिम्स क्या होंगे इसके? फ्री, नहीं लड़ना, मस्त फ्री एंजॉय करो अपनी लाइफ, जैसे रिलीज, फ्री, या जूझना है तो उस चीज़ से अवॉइड कर लो, खुद बगल से निकल जाओ साइड से, बिना जूझे बिना लड़े, दैट इज अवॉइड। समझ गया? ग्रैपल सिंपल सा वर्ड है, ग्रैपल मतलब जूझना। चलो नेक्स्ट वर्ड पे जाएंगे। Next word we have is stalling. अभी आपने स्टॉल ये वर्ड सुना होगा, स्टॉल, स्टॉल है ना, पानी पूरी का स्टॉल लगा है। तो स्टॉल लगा है का मतलब क्या होता है? वो स्टॉल यही है कि वो गाड़ी है जो चलती है लेकिन वो रुकी हुई है एक जगह, and because he is he has stalled there, he is stalling there, you go to him and eat your pani puri. तो वो रुकी हुई चीज़ है, इसलिए उसको हम स्टॉल कहते हैं। जो तो रोकना मतलब स्टॉल करना, सिंपल है ना, रोकना या रुकना ये स्टॉल, उसी से वर्ड आया है स्टॉल, पानी पूरी का स्टॉल, इसका स्टॉल, उसका stall. The negotiator was accused of stalling to avoid making any commitments. तो यहाँ पे स्टॉलिंग का मतलब क्या हो गया? रोकना, है ना। देखो स्टॉलिंग मीनिंग क्या हो गया इसका? टू डिले और ऑब्स्ट्रक्ट बाय इवेजन और डिसेप्शन। टू डिले या ऑब्स्ट्रक्ट, रोकना, बाधा डालना, दैट इज स्टॉल. सिनोनिम क्या होंगे इसके? डिलेइंग, प्रोक्रास्टिनेटिंग। प्रोक्रास्टिनेटिंग मतलब किसी चीज को बहुत लंबे देर तक सोचना, विचार करना, प्रोक्रास्टिनेटिंग। हिंडरिंग, हिंडरिंग मतलब बाधा डालना।
और स्टॉलिंग तो यही तो वर्ड है स्टॉलिंग, तो ये नहीं आएगा, ठीक है। एंटोनिम क्या होंगे इसके? अब रोकना, रोकना से रोकना का अपोजिट क्या होगा? चलने देना, बढ़ने देना आगे, मतलब एडवांस होने देना। हेस्टनिंग, हेस्टनिंग मतलब स्पीड। एक्सपीडिटिंग, एक्सपीडिट, एक्सपेडाइट करना मतलब फास्ट होना, किसी चीज को स्पीड अप करना, दैट इज एक्सपीडाइट। समझ गए? क्लियर यहाँ तक? स्टॉल करना मतलब क्या? स्टॉल इज रोकना, स्टॉलिंग मतलब रोकना। चलो next word, how many words do we have? I hope this is the last one. Strenuous is the last word. Strenuous, strenuous का मतलब होता है tough, something that is tough, जो मुश्किल है करने में, उसे हम स्ट्रेनस बोलेंगे। देखो द हाइकर्स, हाइकर्स मतलब हाइक करने वाले लोग, चढ़ाई करने वाले, embarked on a strenuous journey up the steep mountain trail. Hikers ने एक स्ट्रेनस जर्नी, टफ, मुश्किल जर्नी शुरू की। तो स्ट्रेनस का मीनिंग क्या होगा यहाँ पे? रिक्वायरिंग और यूजिंग ग्रेट एफर्ट और एक्सर्शन, ऐसी चीज जिसमें बहुत थकावट हो, बहुत एक्सर्शन हो, मतलब मुश्किल, टफ चीज। सिनोनिम आर्ड्यूअस, ये वर्ड हमने देखा है पहले, आर्ड्यूअस यानी टफ। लेबोरियस मतलब जिसमें बहुत लेबर की ज़रूरत पड़े, मेहनत बहुत करनी पड़े। इंटेंस या demanding, demanding in the sense जहाँ पे आपकी एनर्जी की डिमांड बढ़ जाए, दैट इज डिमांडिंग। एंटोनिम्स क्या होंगे इसके? एफर्टलेस, आराम से उतरते वक्त एफर्ट ही नहीं लगता, उतर जाएंगे नीचे, एफर्टलेस। इजी या लाइट, ठीक है। तो strenuous is nothing but very something very tough और डिमांडिंग। क्लियर? समझ गए? यहां तक क्लियर है? चलो अब चलेंगे हमारी क्लोज टेस्ट में। तो आज आपके लिए ये क्लोज टेस्ट है, अभी जो हमने 10 वर्ड्स यूज किए उस पर इसका स्क्रीनशॉट ले लो और फिर हम क्या करेंगे, और इसके आंसर्स फिर कमेंट बॉक्स में देना। स्क्रीनशॉट ले लो पहले, डन। चलो अब चलेंगे नेक्स्ट, क्या है हमारे पास? अब we have a editorial. The editorial is hollow middle on the regional election results in Germany. आज थोड़ा इंटरनेशनल टॉपिक लेंगे। जर्मनी में कुछ स्टेट्स में इलेक्शन हुए हैं, उसकी रिजल्ट्स पे आज हम चर्चा करेंगे ये एडिटोरियल में। तो पहले just go through the first part, then we will discuss it. पढ़ लो इसको पहले।
ठीक है, चलो पढ़ लिया, गुड। हाँ, क्या दिया है अभी फर्स्ट पार्ट में? अगर नहीं पढ़ना हुआ होगा ना तो पॉज करके पढ़ लेना। चलो <clears throat> क्या है? हॉलो मिडल, हॉलो मतलब खोखला। On the regional election results in Germany. अब जर्मनी के स्टेट्स के रिजल्ट के बारे में हम चर्चा करेंगे। देखो क्या बोला है, the regional elections in the eastern German states of Thuringia and Saxony. ये दो स्टेट्स है, थुरिंजिया और सैक्सोनी, किधर है? ईस्टर्न पार्ट में है जर्मनी के। Brandenburg goes to polls on September 22। ये एडिशनल इंफॉर्मेशन, देखो दो डैश के बीच में ये इंफॉर्मेशन दी है, मतलब this is an additional information. क्या कि तीसरा एक स्टेट है ब्रैंडनबर्ग, वो 22 सितंबर को वहां पे इलेक्शंस है, पर ये दो का रिजल्ट आ गया, थुरिंजिया और सैक्सोनी का रिजल्ट आ गया। हैव कैप्चर्ड अटेंशन, ये जो रिजल्ट है इसने अटेंशन कैप्चर किया, क्यों? Because of the rise of the alternative for Germany, alternative for Germany AFD, the far right party with neo Nazi roots. तो अटेंशन क्यों कैप्चर किया? क्योंकि वहां पे एक पार्टी है जिसका नाम है नियो सॉरी जिसका नाम है अल्टरनेटिव फॉर जर्मनी। जर्मनी के लिए यानी बाकी की पार्टीज के लिए एक अल्टरनेटिव फार राइट पार्टी है ये, यानी राइट थिंकिंग वाली पार्टी। हमारे यहाँ ये राइट और लेफ्ट समझाना थोड़ा सा मुश्किल है इतने कम समय में अभी, लेकिन ये एक फार राइट पार्टी है जिसके नाजिज्म से रिलेटेड रूट्स है, ऐसा ऑथर का कहना है। ये ऑथर ने डिसाइड कर लिया कि वो पार्टी के रूट्स नाजिज्म से रिलेटेड है शायद, तो नाजिज्म से रिलेटेड रूट्स है, ठीक है। तो फार राइट पार्टी है ये। The results underline an unmistakable trend in German politics ना, इससे एक नया ट्रेंड यहाँ पे दिख रहा है। The AFD despite earnest efforts, earnest का मतलब होता है सीरियस एफर्ट्स, अर्नेस्ट मतलब serious, despite earnest efforts by establishment parties to isolate it is on ascent. ये जो पार्टी एएफडी, इसके खिलाफ जो एस्टेब्लिशमेंट में पार्टीज है, एस्टेब्लिशमेंट में मतलब सरकार में, सरकार का जो हिस्सा है, बहुत सारी पार्टीज है जो सरकार का हिस्सा है, कोएलिशन है बेसिकली। तो इन्होंने बहुत प्रयास किए कि ये एएफडी को रोका जाए, सीरियस एफर्ट्स लिए, लेकिन फिर भी ये जो एएफडी नाम की पार्टी है उसकी ग्रोथ हो रही है, मतलब जर्मनी की जनता उसे सपोर्ट कर रही है, ठीक है। ग्रोथ हो रही है मतलब क्या, किसी भी पार्टी की ग्रोथ कब होगी, जब उसको वोट्स ज़्यादा मिलेंगे, मतलब जनता सपोर्ट कर रही होगी, है ना। Classified as extremist by the domestic intelligence, domestic intelligence ने इनको एक्सट्रीमिस्ट करके आ, क्या किया है, एक्सट्रीमिस्ट करके क्लासीफाई किया है। एक्सट्रीमिस्ट मतलब उग्र सोच वाले, ऐसे जिनकी सोच एकदम एक्सट्रीम है, यानी एक तो लोगों को आने मतलब वो लिबरल सोच वाले नहीं होते, एक्सट्रीम सोच वाले होते। The AFD emerged as the largest vote getter in Thuringia. Thuringia ये जो स्टेट है वहां पे तो इनको सबसे ज्यादा वोट्स मिले, 32.8% votes and finished second in Saxony with 30.6% vote. यहाँ पे 30% मिले और उधर थुरिंजिया में 32%। Formed in 2013, it has built a base by constantly attacking the establishment and taking a hardline nationalist approach towards the immigration. ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम उधर अभी यूरोप में देखने को मिल रहा है इमिग्रेशन का, है ना। तो 2013 में ये पार्टी बनी थी और तब से, और जब से पार्टी बनी है ये, तब से इन्होंने क्या किया है, कॉन्स्टेंटली एस्टेब्लिशमेंट को अटैक किया है, सरकार का विरोध किया है। और ये कहा है, इन्होंने हार्ड लाइन अप्रोच लिया है ना, थोड़ा सा टफ अप्रोच है इनका, जो अप्रोच है दैट इज टफ, है ना, हार्ड हार्ड लाइन अप्रोच है, नेशनलिस्ट अप्रोच कि नहीं हमारा देश ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये बाहर के लोगों को आना बंद करो। तो they are nationalist approach towards immigration. तो इनका इमिग्रेशन के खिलाफ थोड़ा स्ट्रिक्ट अप्रोच है। इनका ये कहना है कि बाहर के लोग आ रहे हैं, आप उनको आने मत दो, इमिग्रेट मत होने दो हमारे देश में, क्योंकि हमारे देश के संसाधनों पे अब हमको उनके साथ शेयर करना पड़ रहा है। तो दिस इज़ देयर व्यू। और जो लोग बहुत राष्ट्र के बारे में सोचते हैं, राष्ट्रवादी जिन्हें कहते हैं, उन्हें राइट विंग कहा जाता है। और जो लोग लिबरल होते हैं, लिबरल यानी हाँ इनको भी आने दो, उनको भी आने दो, ये भी तो लोग ही है, इनकी भी हमको केयर करनी है, ऐसे जो लोग होते हैं वो are they are called liberal. मैं बहुत बेसिक टर्म में भी बता रहा हूँ, है ना, इससे बहुत डीप है ये चीज़ें, ऊपर ऊपर बता रहा हूँ sir. The Reason and Justice Alliance, अब ये एक दूसरा अलायंस है, कौन सा? The Reason and Justice Alliance, a leftist nationalist populist upstart also known as Sahra Wagenknecht Alliance emerged as a dark horse with 15.8% vote in Thuringia and 11.8% in Saxony. अब देखो यहाँ पे एक दूसरी पार्टी है just Reason and Justice Alliance नाम से, है ना, इसका दूसरा नाम क्या है? सहारा वैगन कनेक्ट अलायंस। तो ये सहारा वैगन कनेक्ट अलायंस यही नाम से ये पार्टी है, रीजन एंड जस्टिस अलायंस। ये कैसी है? ये लेफ्टिस्ट नेशनलिस्ट है। नेशनलिस्ट मतलब ये भी राष्ट्रवादी है लेकिन ये लेफ्टिस्ट है। तो A F D is rightist और ये ये जो है B S W this is leftist. इन्होंने भी अच्छा परफॉर्म किया, ये emerged as a dark horse. Dark horse का मतलब होता है रेस जब होती है ना तो ऐसे घोड़े होते हैं जिनको से आप जीतने की अपेक्षा नहीं करते लेकिन वो अच्छा परफॉर्म कर जाते। तो अनएक्सपेक्टेडली अगर कोई अच्छा परफॉर्म कर जाए तो उसे हम कहेंगे डार्क हॉर्स, ठीक है। With 15.8% votes in Thuringia and 11.8% in Saxony. The party which opposed Germany's continued military assistance for Ukraine and campaigned for better social protection for workers and tougher laws to control immigration finished third. और एक ऐसी पार्टी थी, है ना, यही पार्टी, सॉरी, ये तीसरे नंबर पे आई। क्या बोला इन्होंने? The party which oppose Germany's continued military assistance for Ukraine. Germany भी यूक्रेन की सहायता कर रहा है, है ना। Ukraine sorry Germany is a part of NATO, तो it is providing assistance to Ukraine continuously. तो ये जो पार्टी है कौन सी, बीएसडब्ल्यू, इन्होंने उसको कंटिन्यूअसली अपोज किया। बोले नहीं ऐसा क्यों करना है, हमको उनके झगड़े में क्यों पड़ना है, है ना, तो वहां पे मत करो। और इनका क्या कहना था कि हमें बेटर सोशल प्रोटेक्शन दो, हमारे लोगों को सामाजिक सुरक्षा मिलनी चाहिए, पहले उसको देखो वर्कर्स को, और tougher laws to control immigration, immigration को कंट्रोल, इनका भी यही कहना है, इमिग्रेशन को कंट्रोल करो, ये बाहर से आने वाले लोगों को जरा रोको, ये यूरोप में बहुत बड़ी समस्या उभर के आ रही है अभी, तो इमिग्रेशन को रोको, है ना, ये बोलने वाली ये पार्टी है बीएसडब्ल्यू। तो ये तीसरे नंबर पे रहे, ठीक है। लेकिन ये डार्क हॉर्स, यानी इनसे उम्मीद नहीं कर रहा था कोई कि ये तीसरे नंबर तक पहुंचेंगे, लेकिन फिर भी ये तीसरे नंबर तक पहुंच गए, ठीक है, समझ गया। We are talking about Germany right now, eastern states of Germany, ठीक है। तो now go through the second part, अभी ये सेकेंड वाला पार्ट पढ़ो, then we will go through this part also, ठीक है, पढ़ो इसको।
चलो डन, पढ़ लिया। हाँ, तो क्या है हमारे पास सभी पार्ट में? The strong showing of the AFD and the BSW points to the growing anti-establishment sentiment, है ना। तो जो बहुत बड़ा ये AFD और BSW को इतना जो आ, क्या वोट्स इनके बढ़े हैं, इससे क्या पता चल रहा है कि एक एंटी एस्टैब्लिशमेंट सेंटिमेंट है। एंटी एस्टैब्लिशमेंट मतलब सरकार के विरोध में ये मत है। While Chancellor Olaf Scholz, socialist, finished fifth in Thuringia with 6.1% vote and fourth in Saxony with 7.3% votes, his coalition partners, the Greens and the pro-market Free Democratic Party, fared worse. The conservative Christian Democrats was the only establishment party that did well. तो यहाँ पे सारी एस्टेब्लिशमेंट पार्टी का हिसाब दिया गया है। क्या बोला है कि जो ये जो वोट पड़ा है दो स्टेट्स में, थुरिंजिया में और सैक्सोनी में, ये सरकार के विरोध में था, एस्टेब्लिशमेंट के विरोध में था। ऐसा नहीं था कि दूसरी पार्टी के सपोर्ट में था, ये उनके विरोध में ज़्यादा था। यहाँ पे ये कह रहे हैं कि वाइल चांसलर ओलाफ शोल्ज, इनकी जो पार्टी है, जो जर्मनी के चांसलर है अभी ओलाफ शोल्ज, उनकी पार्टी सोशलिस्ट, वो पांचवें नंबर पे रही। इनको तो 6.1% वोट्स मिले सिर्फ थुरिंजिया में और 7.3 इन सैक्सोनी, वहाँ पे चौथे नंबर पे रही। और इनके जो पार्टनर्स है जिनके साथ ये अभी सरकार में है, उनकी सहयोगी पार्टियां जैसे ग्रीन्स, या दूसरी प्रो मार्केट, तो मार्केट के अकॉर्डिंग चलने वाली है, या, या थोड़ी कैपिटलिस्ट सोच वाली की ज़्यादा मार्केट ग्रो करना चाहिए ऐसे सोच वाली जो पार्टी है जिसका नाम है फ्री डेमोक्रेटिक पार्टी, इनकी तो हालत और ख़राब थी। द कंजर्वेटिव्स, थोड़ी कंजर्वेटिव सोच के जो पार्टीज है, कौन सी, क्रिश्चियन डेमोक्रेट्स, ये जो पार्टी है ये ही एक पार्टी थी जो सरकार का हिस्सा भी है और उन्होंने थोड़ा ठीक ठाक परफॉर्म भी किया, ठीक है। ये एक ही पार्टी है जो did well, that did well. Despite the Thuringia result, the AFD is unlikely to form the government as no party is willing to join a coalition led by it. कोई भी पार्टी, देखो इनको सबसे ज्यादा वोट्स मिले इनको एएफडी को, लेकिन फिर भी ये सरकार नहीं बना पाएगी। क्यों? क्योंकि कोई भी दूसरी ऐसी पार्टी नहीं है जो इनके साथ कोएलिशन में जाए और इनकी लीडरशिप को एक्सेप्ट करे कि कहे कि ठीक है हम इन्होंने बनाई हुई सरकार का हिस्सा रहेंगे। ये कोई पार्टी नहीं चाहती। But this strategy might face challenges. ये पॉलिटिकल अनटचेबिलिटी की एक स्ट्रेटेजी है। पॉलिटिकल अनटचेबिलिटी की स्ट्रेटेजी मतलब कुछ पार्टियां ऐसी होती है जिनके साथ लोग जाना पसंद नहीं करते हैं, वो सोचते हैं कि इससे हमारी इमेज को खतरा है, ठीक है। This is called as political untouchability. तो ऐसा ही कुछ तो भी केस यहाँ पे लोगों को लगता है एएफडी इतना राइट विंग है कि अगर हम इनके साथ चले गए तो हमारी इमेज को खतरा है, इसलिए हम उनके साथ नहीं जाना चाहते। The AfD's rise has already pushed Germany's polity towards the right. Germany का पूरा पॉलिटिक्स ही अभी राइट की तरफ झुकता हुआ दिख रहा है, with even the socialist taking a tougher line on immigration. और बड़ा मुद्दा क्या है यहाँ पे, इमिग्रेशन। तो जो सोशलिस्ट है, समाजवादी जो लोग हैं वहाँ के, वो भी अब इमिग्रेशन के अगेंस्ट बोलने लगे हैं। जनरली समाजवादी लोगों का तो क्या होता है कि सबका उसमें, सब लोग उसमें इनकॉर्पोरेट होते हैं, लेकिन यहाँ पे वो हमारे यहाँ के नाम समाजवादी पे मत जाओ, ठीक है, वो अलग है, लेकिन एक सोच बता रहा हूँ। तो समाजवादी सोच में क्या है कि समाज के हर तबके को, सब हर हिस्से को बराबर अधिकार मिले, तो फिर वो इमिग्रेशन का भी सपोर्ट करते हैं। लेकिन इस केस में वो इमिग्रेशन का भी, इमिग्रेशन के खिलाफ भी अभी वो बोलने लगे हैं। Now with the largest vote share in Thuringia, the AfD will play a critical role in the state house as a powerful bloc even if it is kept out of the government. भले ही वो वहां पे सरकार ना बना सके, लेकिन उनके पास आज इतने वोट्स है, इतनी सीटें रहेंगी कि वो वहां पे एक तगड़ा ब्लॉक करके उभरे। And if it continues to grow in popularity, continues to grow in popularity, it's expected to finish first in Brandenburg. अभी जो 22 सितंबर को ब्रैंडनबर्ग के इलेक्शन में है, उसमें तो वो टॉप करने का चांस है, है ना। तो अगर इनकी पॉपुलैरिटी ऐसी ही बढ़ती रही Even the policy of political untouchability will come under stress. तो ये जो पॉलिटिकल अनटचेबिलिटी है कि नहीं इनके साथ नहीं जाना, उनके साथ नहीं जाना, इसको प्रॉब्लम हो जाएगा फिर, ये ऑथर का कहना है। पॉलिटिकल अनटचेबिलिटी बहुत बार क्या होता है, कुछ ऐसी पार्टियां होती है जिनके साथ कोई जाने को तैयार नहीं होता क्योंकि उनको लगता है इनकी सोच की वजह से हमारी इमेज को खतरा है। लेकिन अगर वो पार्टी की सीट बढ़ जाए और वो सरकार खुद से स्थापन करने की स्थिति में आ जाए तो फिर लोगों का ये जो अनटचेबिलिटी वाला जो पार्ट था, है ना, कि अब इनके साथ जाने में मुश्किल, इमेज खराब होगी, ये नहीं सोचते, फिर फिर उनके साथ चले जाते हैं वो लोग। ठीक है, फॉर एग्जांपल जैसे जैसे हमारे हमारे स्टेट की पॉलिटिक्स देख लो, ये कभी अगर आज से आप पंद्रह साल बीस साल पहले देखते थे तो शिवसेना और कांग्रेस कभी साथ में नहीं जा सकती थी। कांग्रेस के लिए Shiv Sena was politically untouchable, I am talking fifteen years back, कि उनके साथ नहीं जाना क्योंकि ये बहुत ही राइट विंग है, एक्सट्रीम राइट विंग है। पर देखो पिछले पाँच सात सालों में क्या हुआ, कांग्रेस और शिवसेना साथ में है। ठीक है, तो ये होता है। तो पॉलिटिकल अनटचेबिलिटी डिपेंड्स ऑन कि तुमको कितना वोट कहाँ से मिल रहा है। ठीक, क्लियर यहाँ तक? चलो now go through the last part, ये आखिरी पार्ट है, just go through it quickly and then we will discuss it. पढ़ो इसको। ठीक, पढ़ लिया, चलो गुड। क्या दिया है इस पार्ट में? To check the rise of right wing extremist, the establishment parties, specially Mister Scholz unpopular coalition, should be mindful of popular sentiments, angst and demands. अब यहाँ पे ऑथर क्या कर रहे हैं कि ये जो राइट विंग एक्सट्रीमिस्ट पार्टीज है, हमारे यहाँ पे भी कुछ पार्टीज को ऐसे ही पहले नाम दिया करते थे, राइट विंग है, एक्सट्रीमिस्ट है, ठीक है, तो ये हमेशा ऐसी एक सोच रही है अलग सी। तो ये राइट विंग एक्सट्रीमिस्ट पार्टीज को स्कोप नहीं मिलना चाहिए, स्पेस नहीं मिलना चाहिए, इसलिए जो एस्टेब्लिशमेंट में पार्टीज है, यानी जो सरकार में अभी हिस्सा है, सरकार चला रहे हैं, है ना, उनमें स्पेशली कौन सी, मिस्टर शोल्स की कोएलिशन के बारे में बात कर रही है। जो कोएलिशन है जिसमें आ, इनकी जो पार्टी है वो भी है, ग्रीन्स है, फिर फ्री डेमोक्रेटिक पार्टी है, है ना, सोशलिस्ट है इनकी मिस्टर शोल्स की, और, और एक पार्टी है ना, हमने नाम देखा था उनका किसका, क्रिश्चियन डेमोक्रेट्स, ये चौथी पार्टी। तो ये जो पार्टियां हैं इन्होंने क्या ध्यान देना चाहिए, they should be mindful of popular sentiments, कि लोगों की भावनाएं क्या है उसका ध्यान रखना चाहिए, उनका गुस्सा किसके प्रति है उसका ध्यान रखना चाहिए, और उनकी डिमांड्स क्या है इनको भी समझना चाहिए। ये नहीं समझेंगे तो फिर राइट विंग पार्टी सत्ता में आ जाएंगी, फिर वो एक्सट्रीमिस्ट के तौर पे काम करेंगे, ऐसा इनको लगता है। The war in Ukraine and its impact on German economy, which fell into recession last year, are taking a toll on Germany. ये यूक्रेन के वॉर में, यूक्रेन और रशिया के वॉर में जर्मनी जो पड़ा है बीच में अननेसेसरीली बहुत खर्चे हो गए उसमें जर्मनी के, जिसकी वजह से क्या हुआ, उसका एक इम्पैक्ट इसमें भी देखा कि जो इकोनॉमी है जर्मनी की वो नीचे आ गई और जर्मनी में पिछले साल रिसेशन आ गया था और इसका खामियाजा लोगों को भुगतना पड़ रहा है। Berlin should work towards ending the war, tackling economic challenges and addressing working class concerns. जो काम करने वाले लोग हैं उनके कंसर्न्स को समझना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ उनको टैक्स लगाते चलो, उनसे पैसे लाते चलो, उसकी उनकी डिमांड्स मत पूरी करो, तो ये नहीं कर सकते। इनको वॉर एंड कैसे होगा इस पे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, ना कि जस्ट सपोर्टिंग वन पार्टी और वन कंट्री, है ना। इकोनॉमिक कंडीशन को टैकल करना चाहिए। Unless the underlying condition that the far right exploits are addressed, mere political untouchability might not help in stalling the far right's rise in Germany. क्या कहा यहाँ पे, unless the underlying conditions that the far right exploit, जो अंडरलाइंग कंडीशंस है जिनको ये फार राइट की पार्टीज एक्सप्लॉइट करती है, मतलब कुछ ऐसी कंडीशंस है, लोगों की भावनाएं क्या है कि बाहर से लोग आ रहे हैं, इमिग्रेंट्स बहुत सारे आ रहे हैं जर्मनी में, जिनकी वजह से संसाधनों पे संसाधनों को शेयर करना पड़ रहा है, रिसोर्सेस को, और हमारे पूरे रिसोर्सेस हम खुद जर्मनी वाले नहीं यूज़ कर पा रहे, तो लोगों की भावनाएं इसके प्रति ज़रा ज़्यादा होती है कि हमारे रिसोर्सेस हम यूज़ करें। इसके तरफ अगर ध्यान नहीं दिया तो क्या होगा, लोगों को लगेगा कि एएफडी अच्छी है, वो हमारे बारे में बात कर रही है, हम उनके साथ जाएंगे। फिर क्या होगा, फिर आपको ये पॉलिटिकल अनटचेबिलिटी वाली जो चीज़ है पे आप ज़्यादा नहीं रह पाएंगे। सिर्फ पॉलिटिकल अनटचेबिलिटी की नहीं ये एक्सट्रीमिस्ट है, ये है वो है बोल के आप उनको जीतने से नहीं रोक सकेंगे, फिर वो काम करके जीत जाएंगे, और जब वो जीतेंगे तो फिर आपके लिए प्रॉब्लम होगी। Might not help stalling the far right's rise, far right के राइज को आप स्टॉल नहीं कर सकते। अभी हमने वर्ड देखा, स्टॉल मतलब रोकना, हर्डल डालना, हिंड्रेंस डालना। In Germany where memories of Nazi violence are still fresh, और वहाँ पे नाजिज्म की जो मेमोरीज है वो अभी भी फ्रेश है। अचानक ये चीज़ों को सब फार राइट बोले तो एकदम नाजिज्म से जोड़ने लग जाते हैं सीधा ना कि ये बाकी लोग भी उतने ही बुरे होंगे, शायद नहीं भी हो सकता है। ठीक है, चलो अब let us now move on to the questions.
तो पहला क्वेश्चन है, why can't the AFD form government though being the highest vote getter, है ना, सबसे बड़ी वोट्स इनको मिले हैं, सबसे ज़्यादा वोट्स, फिर भी ये सरकार क्यों नहीं बना पाएंगे, इसका आपको आंसर देना है। Which of these parties is not in the establishment, सरकार में इनमें से कौन सी पार्टी नहीं है। Which of the following word has nearly the same meaning to the word stalling, अभी स्टॉलिंग को मैंने अभी आपको बताया मतलब, तो इसका मतलब आपको बताना है। Next question is what is the meaning of the phrase in the bold, यहाँ पे जो फ्रेज है बोल्ड में डार्क हॉर्स, उसका मतलब क्या है वो आपको बताना है। और ये जो थुरिंजिया और सैक्सोनी स्टेट्स है ये जर्मनी के कौन से पार्ट में लोकेटेड है ये आपको बताना है। ठीक है, तो ये है क्वेश्चंस आपके लिए। Again wishing you all a very happy teachers day. देखो आंसर्स सभी के देने हैं, यानी कि ये जो पैसेज हमने देखा, एडिटोरियल देखा, उसके भी क्वेश्चंस के आंसर देने और क्लोज टेस्ट के भी। ठीक है, तो यहीं रुकेंगे। Thank you very much.